जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुल्सी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर पसंग आता है सुन्दर कांड का जी हां यह सुन्दर कांड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेका नेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ की साथ हनुमान जी और प्रहुश्ली राम जी की कृपाएं प्राप्त होती है तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगद, जामबंत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे हैं जामबंत के याद बिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवनवेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुई श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुष्ठी काती मारी लंकी निधरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई अनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है लंका भीतर हनुमत आए अखियां फिर चौन दाई है सिया मा का पता न पाए सिया मा का पता न पाए तैरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है लामायन में समसे सुंदर भूग तो सुंदर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती सत्य जानने हेतु वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राफ्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्री का देकर उनका संदेश लेते हैं और मा सीता से वातसल्य और धेर सारे बरदान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आ जाते हैं केल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँछ में आग कि लगवाए अनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका चलवाई गूंज रहा लंका में देखो हाँ गूंज रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री अनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्ड़ थो सुन्दर कान सीहन मत की लीला ओता परता ये गुण गाल है रामायन में सबसे सुन्द़ श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कुटिया को छोड सारी लंका जल कर राख बना दी समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूत उनकी चूडा मनी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं, अब प्रभु की सेना सागर तट पर आप पहुची है कीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना शिरी राम ने अगनिवान फिर अपने धनुष पर खाताना शमा मांग ली सागर ने और ये उपाए थे बत लाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू तो बंधवाए शिला तैर गई सागर में शिला तैर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्रीहनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तों तो सुन्दर गान है श्रीहनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बान राम सेना लंका तटपरा पहुची रावन का भाई विबीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रावन सेना का संचालन मेग नात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंगोर भयंकर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विबीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुषेण को लियाए वैद्य जी के बताय नुसार श्री हनुमान जी पवन वेग से उड़कर हिमालय परवत स्रंखला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए रामजी उनको हिर्द लगाए थे चेम के आँसों भक्त और भगवान के आँसों आये थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दत, अब तो सुन्दर कान है, शीहन मत की लीला आउखा, करता ये कुण गान है, करता ये कुण गान है रामायन में सबसे सुन्दत रावण और रामजी के बीच धनगोर युद्धु हुआ भक्तों, और रावण का अंतकर प्रभूश्री रामजी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक युद्धाओं के साथ फुष्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से रामजी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीबावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने रामजी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के गले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम कि क्रोधुरे विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा हनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर तसंग आता है सुन्दर कान्ड का जी हां यह सुन्दर कान्ड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कान्ड को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ भी साथ हनुमान जी और प्रभुश्री राम जी की क्रिपाएं प्राप्त होती है तो आईए पवित्र पावन सुंदर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुंदर रामायन में सबसे सुंदर वगतों सुंदर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगत जामबंत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे हैं जामबंत के याद बिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेख से उड़कर सागर पार करने को निकल पढ़ते हैं मार्ग में उन्हे सुरसा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वर्दान का मान रखते हुए श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुँचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकीनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लगुरूप बनाकर धीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुस्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बतलाई हनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है लंका भी तर हनुमत आए अखियां फिर चोंदाई है सीया मा का पता न पाए सीया मा का पता न पाए पहरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती सत्य जानने हेतू वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीशन को पाते दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुंत्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वादसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथ को मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकड़ कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन प्रोध में आ जाते हैं तेल पोरी पट बांद पुनी फिर पूँछ में आगती लगवाए अनुमत ने भी राम बोलके सारी लंका जलवाई गूझ रहा लंका में देखो भगतों जैश्री राम है श्री अनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर कुण तो सुन्दर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका तो अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में भाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कुटिया को छोड़ सारी लंका जल कर राख बना दिया समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूद उनकी चूडा मनी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभू की सेना सागर्तट पर आप पहुची है कीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्री राम ने अगनिवान फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांग ली सागर्ने और ये उपाय थे बत लाए नल और नील के हाथों सागर्त पर से तू को भंधवाए शिला तैर गई सागर्मे शिला तैर गई सागर्मे जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीला आउटा करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर, वंग तो सुन्दर कान है, शीहन मत की लीला आउखा, करता ये गुणगान है, करता ये गुणगान है, रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध, राम सेना लंका तटपरा पहुँची, रामन का भाय विबीशन, तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था, आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है, और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे है, दोनों योधाओं में धोर भयन कर युद्ध हुआ, कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया, विबीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुषेण को लियाए, वैद्य जी के बताया नुसार, श्री हनुमान जी पवन वेग से उड़कर ह संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवत्ती उठा लाए, संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवितो उठे और पूरे रामा दल में, जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत्त लाए, प्राण लखन के राखे थे काम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताये रामजी, उनको हिर्द लगाए थे चेम के आसु भक्त और भगवान के आसों आये थे रामचरण में बैठ गए थे रामचरण में बैठ गए थे वगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर हम तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीला आउता करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावण और राम जी के बीच घंगोर युद्धु हुआ भक्तों और रावण का अंतकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेक अनेक योध्धाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीबावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के गले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोध हुए विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सबको करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणदान है रामायन में सबसे सुन्दे रामायन में सबसे सुन्दे